गुलाम सरवर साहब, अब देखिए, अभी जो पूर्व वैज्ञानिक हैं इसरो के, उनको आपत्ति नहीं है। जो मौजूदा वैज्ञानिक है, पद्मावती जी का मैंने नाम लिया, आपके सामने रखा, उनको आपत्ति नहीं है। कहीं ऐसा तो नहीं कि गलत ट्रैक पर चले गए विपक्ष के नेता की हर चीज का विरोध करते करते यहां भी विरोध कर ही देते हैं।
नहीं, <clears throat> नो, इसमें संदेह नहीं है कि विपक्ष के नेता आ, जो है, मैं पहले भी कह चुका हूँ, फिर अभी कह रहा हूँ, अंशुल जी को शायद मेरी बात बुरी लगे, लेकिन विपक्ष कभी भी सरकार को घेरने की जो पॉलिसी बनाती है वो हमेशा उल्टा सत्ता पक्ष को आप देखते होंगे और बराबर हम लोग भी देख रहे हैं, उसी की बनाई हुई पॉलिसी से सत्ता पक्ष उसी को घेर लेती है। तो अब ये एक बार की घटना हो तो कहा जाए, लगातार इस दस वर्षों में हमने देखा कि विपक्ष जो भी रणनीति बनाती है, पता नहीं उनको पहले एक्सपेरिमेंट आपस में बैठकर कुछ चर्चाएं होती हैं या नहीं होती हैं। ये बिल्कुल नॉन इशू है जिसको इन्होंने टच किया, ये बिल्कुल इशू है ही नहीं।
हम्म
सवाल ये है कि आप क्या नाम रखेंगे, नाम तो रखना ही है भाई, हमारा झंडा वहां गड़ा है,
नाम लिया तो
हम्म
हर आदमी चाहता है कि नाम के लिए ही तो काम हो रहा, अगर काम नाम नहीं तो काम नहीं, और काम है तो नाम है, तो इसलिए नाम है तो फिर क्या नाम है।
हम्म आज बड़ी व्यवहारिक गुल
अगर नाम, अगर नाम मोदी जी के लिए रख लिया जाता, अगर हेडगेवार नाम रख लिया जाता, अगर सावरकर नाम रखा जाता, आप आपत्ति करते, हम आपके साथ रहते।
हाँ। हाँ। हम्म
लेकिन नाम अगर शिव शक्ति रख दिया गया है तो इसको देखिए, लोकतंत्र में एक बात ये, लोकतंत्र में केवल केवल विरोध और केवल आपत्तियों से काम नहीं चलेगा, सामंजस्य भी होनी चाहिए।
ठीक है,
अगर भारत में शिव के उपासक करोड़ों करोड़ हैं और अगर नाम रख दिया तो साहब, अगर आप ये गेम खेलना चाह रहे हैं कि माइनॉरिटी को आपत्ति, क्यों आपत्ति होगी? अरे कुछ तो रखते ही। अच्छा ठीक है, शिव न रखते तो क्या रखते, ये सवाल अगर पूछ ले। आखिरी में ये कहेंगे वैज्ञानिक के नाम रख देते, मैं भी कह रहा हूं ये अच्छी बात है, लेकिन अगर वैज्ञानिकों के नाम में भी क्रमांक देखना लोग शुरू कर दें कि कौन बड़ा वैज्ञानिक, तो विवाद की गुंजाइश वहां भी आ जाएगी।
हम्म
मैं कहता हूं ये विवाद का मुद्दा नहीं है। प्रधानमंत्री जी महोदय को जो कुछ लगा उन्होंने नाम रखा, अच्छा नाम रखा, यह आपत्ति वाला नाम नहीं है, इसलिए इसको विषय बिल्कुल ना बनाया जाना चाहिए।
हम्म
विपक्ष को बिल्कुल ये बातें विड्रॉ करने की है कि भाई इस पर कोई आपत्ति नहीं है।
ठीक है। अंशुल जी, अंशुल जी, जो इश्यू है नहीं उसे आप लोग इश्यू बना रहे हैं, कहीं बैकफायर ना कर जाइए मुद्दा आप पर।
जो
मैं आपको जवाब दे देता हूं, मैं आपको जवाब दे देता हूं।
बोलिए।
सबसे पहली बात सरवर जी, ना जयराम रमेश जी ने कोई ऐसा स्टेटमेंट दिया, ना पवन खेड़ा जी ने दिया। ठीक है, आप यदि एक हजार लोगों में से किसी एक से बाइट बना के मुद्दा बनवाना चाहते हैं तो आपका स्वागत है।
आपके वरिष्ठ नेता हैं राशिद अलवी जी, सर आपके वरिष्ठ नेता हैं भाई, वरिष्ठतम मैं कहूंगा उम्र के हिसाब से।
मीडिया ने एक मिनट मेरी मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, आधिकारिक बयान नहीं है पार्टी का। और दूसरी बात सुनिए, दूसरी मेरी एक मिनट मुझे बात पूरा करने दीजिए। दूसरी बात यह है कि हमें कोई दिक्कत नहीं है कि नाम शिव शक्ति रखा गया और ये सारी चीजें हुई हैं और प्रधानमंत्री जी का अधिकार है। मैं तो बस ये दो तीन सवाल जो मैंने उठाए थे उसका जवाब मुझे अभी तक नहीं मिला है, वो जवाब आप मुझे दे दें कि यदि देश की
नहीं नहीं, क्रेडिट वाली बात जो बार बार आप कह रहे
नहीं, क्रेडिट
कामयाबी
हैं, एक मिनट,
तो राजनीति में सर, देखिए
का श्रेय प्रधानमंत्री को मिलता है।
क्रेडिट वाली बात जो आप कह रहे हैं,
राजनीति में क्रेडिट सब लेगा, आपने नहीं लिया है ये बताइए जरा।
ना ना ना, अरे बोलने तो दीजिए, बोलने तो दीजिए, मेरी बात तो सुनिए।
अभी जफर इस्लाम साहब कह रहे थे, आपने भी बात दोहराई है और वो वीडियो आप फिर से हो रहा।
ना ना, मेरी मेरी बात तो पूरी हो जाने सुनिए मेरी बात।
शर्मा जी जो हमारी स्वर्गीय इंदिरा गांधी जी जो उस समय प्रधानमंत्री जी,
अरे मेरी बात तो कौन बोल रहा है? सरवर जी बोल रहे हैं।
हम्म
उन्होंने प्रश्न किया कि आप स्पेस से अंतरिक्ष से देख रहे हैं भारत कैसा लग रहा, बोले
अरे कौन बोल रहा है ये? मेरी बात सुनिए।
हम्म
सारे जहां से अच्छा।
अरे मेरी बात तो
तो
हिंदुस्तान हमारा है, हाँ।
सुनिए।
जी, तो मैं कह रहा हूं कि श्रेय बिल्कुल लेना है, श्रेय देना भी पड़ेगा आपको, पूरी दुनिया श्रेय देगी।
बिल्कुल बीच बीच में इंटरप्ट मत कीजिए, मेरी बात सुनिए।
हम्म
ये काम ऐसा हुआ है, इसका श्रेय न ले तो किसका श्रेय ले?
अरे मैं तो मैं तो।
ठीक।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।